Hello students, welcome to learn economics and law. मेरा नाम प्रियंका वशिष्ठ है। आज हम बात करेंगे, हम टैक्समैन का स्कैनर कर रहे थे, ठीक है। तो हमने फर्स्ट चैप्टर पूरा जितना भी इसमें था corporate restructuring जो था वो हमने उसके क्वेश्चन जो पिछले साल में आए थे वो कंप्लीट कर लिया। अब हम बात करें 11A chapter की, फाइनेंशियल रीस्ट्रक्चरिंग की, ठीक है। इसमें buy back वगैरह है और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन फाइनेंशियल रीस्ट्रक्चरिंग में आपके आए हुए हैं। फिलहाल जो हम बात करेंगे आपके दिसंबर 2019 के <clears throat> नए सिलेबस के हिसाब से जो क्वेश्चन आया उसकी बात हम कर रहे हैं। आपके स्क्रीन पे होगा क्वेश्चन, ठीक है ना, तो आप उसको देखिए, पढ़िए। उसके बाद हम इसके क्वेश्चन की, ये देखिए न्यूमेरिकल नहीं है, ये बेसिकली क्या है, न्यूमेरिकल नहीं है, पर ये लग रहा है कि न्यूमेरिकल। यदि पेपर में ये क्वेश्चन आएगा तो आप इस क्वेश्चन को देख के पहले ही डर जाएंगे कि भैया क्या है, क्या इसमें न्यूमेरिकल। पर इसमें आपसे सेक्शन पूछें और थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सा न्यूमेरिकल आपको करना पड़ेगा। <clears throat> मैं बताती हूँ पढ़ के इस क्वेश्चन को। ये दिसंबर 2019 में आया हुआ है, न्यू सिलेबस के हिसाब से 5 मार्क्स का क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि XYZ limited is a company listed on the national stock exchange. National XYZ कोई कंपनी है जो कि <clears throat> NSE में लिस्टेड है, ठीक है। तो latest audited financial position of XYZ की क्या है, पेड अप इक्विटी कैपिटल इतनी करोड़ की है, फ्री रिजर्व इतने का है, टोटल सिक्योर अनसिक्योर डेप्ट इतने का है। The company intend to buy back its fully paid up equity share ₹5 each, ठीक है। Fully paid up equity share company XYZ limited buy back करना चाहती है जो, ठीक है, share not exceeding 20 crore 5,85,000 equity shares at 950 per equity share payable in cash for aggregate consideration not exceeded 1955.55 crore, ठीक है। एग्जामिन वेदर, अब आपको क्या बताना है कि एग्जामिन करके बताइए जो आपकी <clears throat> balance sheet का ऑडिटेड फाइनेंशियल पोजीशन जो आपको बताइए, इसमें आपको बताना है वेदर the above buyback offer पानी। अब ये कह रहे हैं इसमें आपको कंपनी क्या चाहते हैं, ये उसकी फाइनेंशियल कंडीशन है, फ्री रिजर्व उसके पास इतना है, पेड अप कैपिटल इतनी है, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड डेप्ट इतना है, और वो चाहती है कि मैं वो buy back करे, ठीक है। तो अब इसमें लिखा है कि आपको एग्जामिन करना है buy back offer through tender route can be approved by the board of directors, की आपको बताना है कि इस फाइनेंशियल कंडीशन में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या buy back को अप्रूव करेंगे, keeping in view the provision of the relevant SEBI regulation companies act 2013 के हिसाब से आप हमें देख के बताइए, आप कंपनी के company secretary हैं, कि इन कंडीशंस पे क्या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आपका <clears throat> buy back allow करेगा या नहीं करेगा।
अब इसमें आपको पूरा हमने क्वेश्चन पढ़ लिया, इसमें आपको पूरी कंडीशन बता दिया, buy back का सेक्शन याद होना चाहिए। Section 68 इंपॉर्टेंट कौन सा है? Section 68 of the Companies Act 2013 क्या कहता है? अभी हम इसके आंसर की बात कर रहे हैं। Section 68 of the Companies Act 2013 क्या कहता है? The board of director can approve buy back up to 10% of the paid up equity capital plus free reserve का, यानी कि capital paid up equity capital plus free reserve का 10% बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अप्रूव करते हैं, ठीक है। Such buyback has to be authorized by the board by means a resolution passed at board meeting. Board meeting में रेजोल्यूशन पास होता है और paid up equity capital plus free reserve का 10% तक जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं वो पास करते हैं। ये कौन सा सेक्शन कहता है? Section 68 कहता है। इसमें आपसे क्वेश्चन में बोला नहीं है कि आप Section 68 बताएं, पर आपको इनडायरेक्ट वे में पूछा है Section 68 ही कि Section 68 में लिखा है कि एक कंपनी कब buy back कर सकती है, उसकी टर्म एंड, देखिए कंपनी लॉ में हर चीज़ टर्म एंड कंडीशन पे होती है। तो buy back की कंडीशन यदि कंपनी buy back करना चाहती है तो उसके लिए रूल्स रेगुलेशन लिखे हैं, वो बताने आपको कि इनडायरेक्ट वे में आपसे पूछ रहा है कि buy back के क्या रूल्स रेगुलेशन है जो कंपनी आपकी buy back करना चाहती है, तो क्या रूल्स अप्लाई होते हैं। <clears throat> तो पहले पॉइंट में तो आप रूल देंगे, Section 68 लिखते ही जो आंसर चेक कर रहा होगा उसे कंफर्म हो जाएगा कि भैया बच्चे को पता है कि हम क्या पूछना चाह रहे हैं। तो Section 68 क्या कहता है आपको मतलब यहीं पर याद हो जाएगा सब वीडियो में ही। Section 68 क्या कहता है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कहते हैं कि फ्री रिजर्व और पेड अप इक्विटी कैपिटल का 10% वो अप्रूव करते हैं buy back के लिए, और उसके लिए स्पेशल रेजोल्यूशन बोर्ड मीटिंग में पास होता है, ठीक है। फिर सेकंड पॉइंट क्या था, a buyback of equity share can be sanction by the share holders through special resolution. जो buy back हमने करने के लिए हम कह रहे हैं वो सैंक्शन किसके द्वारा होगा? शेयर होल्डर भी उसको सैंक्शन करेंगे up to 25% of the paid up equity capital का और फ्री रिजर्व का 25% तक शेयर होल्डर्स अप्रूव करते हैं। सॉरी, Section 68 दो बातें कहता है, ठीक है, और भी बातें कहता है, फिलहाल हम दो बातों पे ध्यान देंगे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अप्रूव करते हैं 10%, किसका 10%? Paid up equity share capital plus free reserve का 10% बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। 25% कौन करता है? शेयर होल्डर सैंक्शन करते हैं, किसका? Paid up equity capital plus free reserve का, ठीक है। एक company can buy back maximum 25% equity share. Maximum एक कंपनी अपने कितने buy back कर सकते हैं? 25% तक out of the fully paid up equity share, ठीक है। जितने भी fully paid up equity share हैं जिन पे पैसा पूरा मिल चुका है उनको आप 25% तक ही एक्वायर buy back कर सकते हो। Further the ratio of the long term डेप्ट, आफ्टर buy back आपकी लॉन्ग टर्म डेप्ट जो है 2:1 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये बात कहते हैं कि further the ratio of the total long term debt owned by company after buyback should not be more than twice the paid up capital or free reserve, that is the ratio is not exceed 2:1 से ज़्यादा exceed नहीं होनी चाहिए। ठीक है, यानी कि आपकी पेड अप कैपिटल और फ्री रिजर्व का ट्वाइस से ज़्यादा आपका लॉन्ग टर्म डेप्ट एक्सीड नहीं करना चाहिए। यानी वो रेशो क्या है, 2:1 से ज़्यादा आपका लॉन्ग टर्म डेप्ट एक्सीड नहीं करना चाहिए आफ्टर buy back. यानी कि आपने यदि buy back किया है, लोन लिया है, डेप्ट लिया है या कोई कहीं से भी पैसा अरेंज करे हैं, तो कंपनी के ऊपर वो 2:1 से ज़्यादा डेप्ट नहीं होना चाहिए buy back के बाद। ठीक है, इन the case, अब ये हमने 1 2 3 4 पॉइंट में अपना सेक्शन कंप्लीट कर लिया। ठीक है, इससे क्या होता है पता है आपकी एकदम जैसे वो फाइन बनती है आपकी सेक्शन की, आपसे एक क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन एज it is आ जाएगा। वैसे आपको पता है जब आप buy back पढ़ रहे हैं बुक में से तब आपको पता है Section 68 क्या कहता है, पर यदि ये क्वेश्चन आ गया, आपने क्वेश्चन बुक से पढ़ने के बाद स्कैनर से भी ये क्वेश्चन उठाया और करा, तो आपका टाइम बहुत बचेगा पेपर में। आपको पता होगा कि ऐसा क्वेश्चन आएगा तो मुझे क्या लिखना है। वैसे यदि आपने डायरेक्ट आप बुक में से पढ़ के जाएंगे, आपने स्कैनर नहीं पढ़ा होगा या क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में नहीं पढ़ा होगा, तो आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, थोड़ा दिमाग लगाना होगा, उन 3 घंटों में दिमाग लगाना पड़ेगा। और यदि उन 3 घंटों में से टाइम आपको सेव करना है तो आप स्कैनर या स्कैनर के अलावा कोई भी अच्छी बुक में से क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में यदि आप करते हैं क्वेश्चंस जो पिछले साल आए हुए हैं वो ज़्यादा अच्छे होते हैं, तो उससे क्या होता है आपका टाइम सेविंग बहुत हो जाता है पेपर में। ठीक है, ये पॉइंट में 4 पॉइंट में हमने Section 68 कंप्लीट कर लिया, सारा याद हो गया आपको। 10% बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अप्रूव करते हैं, किसका 10%, paid up equity capital free reserve का। ठीक है, स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगा। ठीक है, और आपके शेयर होल्डर्स 25% तक सैंक्शन करते हैं, किसका, paid up equity capital plus free reserve का। ठीक है, और buy back 25% से ज़्यादा नहीं हो सकता, और buy back के बाद कंपनी के ऊपर long term debt equity ratio 2:1 से ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, अब इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं जो ऊपर पूरी कथा लिखी हुई है, जिसे देख के एकदम डर लगता है। उसके अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, in this given question the paid up equity capital कितनी दी हुई है, 442 करोड़। ठीक है, फ्री रिजर्व दे रखा है 20347 करोड़। दोनों को आप मर्ज कर दीजिए क्योंकि सब जगह लिखा है paid up equity capital plus free reserve का, यानी कि दोनों को ज्वाइंट करके ऐड करके रकम बनती है आपकी 20789। तो क्या ये क्या कह रहे हैं, पेड अप कैपिटल इतने हो गई, तो अब आपकी इस अमाउंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए 10% और 25%, सॉरी <clears throat> Whereas the total secured and unsecured debt amount इतने करोड़ है, ठीक है। सिक्योर और अनसिक्योर्ड डेप्ट कितना है, इतने हैं पर लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल वैल्यू। ये पॉइंट आप बना लेंगे खुद से। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में ये क्या कह रहे हैं, the board of directors can buy back up to, board of directors 10% तक अप्रूव करेंगे। किसका 10%, 20789 का। किसका, पेड अप इक्विटी कैपिटल और फ्री रिजर्व को दोनों को जोड़ दिया, अमाउंट बना 20789। उसका 10% बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आपका अप्रूव करेंगे, तो उसका 10% निकाल लो, 2078.90 करोड़ बनता है। इससे इतनी लिमिट तक का आपको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अप्रूव करेंगे buy back. और आपने यहाँ पर here can board का जो प्लान है जो आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है 1955.55 करोड़ का buy back करने का आपने प्लान जो है सबमिट किया है, यानी कि ये प्लान आपका 2078.90 से कम है, यानी कि आपका ये अप्रूव कर देंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, क्योंकि ये 10% से कम है, 10% तक होना चाहिए, ठीक है। 10% से कम है यानी कि आपका और एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करेंगे और ये buy back आपका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अप्रूव कर देंगे। ये आप सलाह देंगे यदि आप इस बैलेंस शीट को देख रहे हैं और आप कंपनी के सेक्रेटरी हैं और आपसे सलाह मांगी जा रही है तो आप ये सलाह देंगे। सिंपली हमने क्या करा है, मैं इसका एक स्क्रीनशॉट ना लिख के स्क्रीन पे कर दूंगी, क्योंकि मैं जो बोल रही हूँ मुझे समझ में आ रहा है, पता नहीं आपको समझ में नहीं आ रहा है या नहीं आ रहा है। मैं इसका आंसर जो पूरा है स्क्रीन पे एक साइड पे लगा दूंगी, आप चेक कर लेना यदि आपके पास स्कैनर नहीं है तो, ठीक है। सिंपल सा आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा, मैंने आपको सब समझा दिया, ठीक है। अब पोस्ट buy back ये कह रहे हैं कि buy back के बाद लॉन्ग टर्म डेप्ट रेशो 2:1 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि twice of paid up equity capital और फ्री रिजर्व 1955 है, ठीक है। अब 833.43 ये अमाउंट कहाँ से आया आपका, ये आया आपका ये 20789 में से, यहाँ पर 1955.57 को माइनस करके इतना आ गया, यानी कि आपने <coughs> सॉरी ये कह रहे हैं पोस्ट buy back स्कीम इतने करोड़ किया, the company reserve, जो कंपनी का रिजर्व है वुड रिड्यूस, कंपनी का जो रिजर्व है वो रिड्यूस होगा, as well as its paid up equity capital would reduce. जितनी आपकी paid up equity capital reduce हो रही है उसी रेशो में आपका रिजर्व भी रिड्यूस होगा, <clears throat> ठीक है। तो hence its paid up capital और free reserve after buyback would become 18833.43 crore हो गई, ठीक है। आपकी इक्विटी कैपिटल कम हो गई, घट गई, जो 20789 थी वो buy back के बाद आपकी 18,833.43 करोड़ हो गई है, ठीक है। सो मैं इसमें से आपका 19.55.57 माइनस कर दिया क्योंकि उतने का तो हमने buy back कर लिया, ठीक है। तो उसको माइनस कर देंगे तो अब आपकी इक्विटी कैपिटल और रिजर्व कितना बच गया, इतना बच गया। अब आप इक्विटी प्लस रिजर्व को आपकी जो डेप्ट इक्विटी सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड लोन है उससे <clears throat> divide कर देंगे तो आपकी रेशियो निकल जाएगी <clears throat> जो कि है 0.068, जो कि 2:1 से काफ़ी कम है। तो यानी कि आपका जो ये है ये वाली कंडीशन भी फुलफिल हो जाती है। आपकी सारी कंडीशन, पहले हमने कंडीशंस दिए, Section 68 कंडीशन बता रहा है, चार कंडीशन उसने दिए ये, और हम इस बैलेंस शीट को देख के आपको ये बता रहे हैं कि भैया हमारी सारी कंडीशन फुलफिल हो रही हैं इसमें, इसलिए हमारा buy back जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं और जो शेयर होल्डर्स हैं वो अप्रूव कर देंगे, ठीक है, ये अमाउंट दे देंगे। Hence XYZ limited can proceed with the proposed buyback scheme by the passing a special resolution at a board meeting। ठीक है, इसका मतलब है कि XYZ limited जो buy back के लिए अप्रोच कर रही है वो बिल्कुल सही है और उसका buy back अप्रूव हो जाएगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा भी, शेयर होल्डर्स के द्वारा भी और NCLT के द्वारा भी उसका अप्रूव हो जाएगा और उसको बस स्पेशल रेजोल्यूशन बोर्ड मीटिंग में पास करना पड़ेगा, ठीक है। <clears throat> I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। मैं आपको इसका लगा दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, नहीं तो फिर खिचड़ी बन जाएगी, ठीक है। अच्छा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और यहाँ तक चैनल देख लिया, यहाँ तक वीडियो देख लिया तो यार सब्सक्राइब करना चैनल को, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे, लोग बात कमेंट नहीं कर रहे, ठीक है। देखना, यदि पसंद आई यहाँ तक देखिए वीडियो तो बताना कैसी लगी वीडियो, ठीक है। बाय।